Nisha का प्रॉब्लम है ओवर थिंकिंग। वो बार बार सोचती है कि उसके हस्बैंड Nilay का कहीं किसी लड़की के साथ कोई चक्कर तो नहीं है। ऐसे तो Nisha को भरोसा है Nilay पर और वह मानती है कि Nilay कभी भी बेवफा नहीं हो सकता, लेकिन फिर से वह सोचती है कि पूरा दिन Nilay ऑफिस में या फील्ड में रहता है तो पता नहीं वो क्या-क्या करता होगा। इसीलिए Nilay जब घर पे आता है तो वो उसके पॉकेट्स, उसका पर्स, उसका मोबाइल, उसका सोशल मीडिया, सारे अकाउंट्स, लाइक्स, मैसेजेस सब कुछ चेक करती है, ईमेल भी चेक करती रहती है। तब जाके उसकी चिंता कम होती है और उसको तसल्ली होती है कि हाँ, किसी के साथ चक्कर नहीं है। लेकिन ये तसल्ली अल्पजीवी निकलती है। अगर ये दोनों कहीं बाहर एक साथ जाते हैं और मान लो Nilay की नज़र किसी लड़की पर चली गई, जो अक्सर हो जाता है, नज़र इधर उधर होती है, और वो अगर एक ब्यूटीफुल लड़की है तो Nisha उससे पूछती है क्या तुम उसे जानते हो, तुम उसे पहले मिले हो? Nilay बोलता है नहीं। तो कहते तुम उसे देख के इतने खुश क्यों हो रहे हो, वो ये तो बताओ। अगर Nilay अच्छे कपड़े पहन के ऑफिस जाने के लिए निकलता है तो उसको लगता है कि जरूर किसी को इम्प्रेस करना चाहता है, और इसी वजह से उसके जाने के बाद वह फोन लगाती है और कहती है तुम कहाँ हो, किसके साथ हो, क्या कर रहे हो, ये पूरा वीडियो कॉलिंग करके मुझे बताओ। Nilay ये बता देता है, उसे थोड़ी तसल्ली होती है, फिर से कॉल करती है तुम कहाँ हो, किसके साथ हो, वीडियो कॉलिंग करके मुझे बताओ। ऐसे तो Nilay उसके साथ ही रहता है, फिर भी Nisha को लगता है कि Nilay मुझे कम टाइम देता है। वो दोनों बैठे हैं ड्राइंग रूम में या कहीं घर में और किसी के फोन की घंटी बज जाए, किसी के मैसेज की वो ट्यून बज जाए और वो सामने फोन करे या मैसेज करे तो Nisha को ये लगता है कि ये जरूर किसी के साथ इलू इलू कर ही रहा है, यानी कोई भरोसा नहीं है। देखिए, पूरा संडे तो उनका झगड़ने में ही निकल जाता है और Nilay जो है वो बहुत ही कूल माइंडेड है। वो Nisha की हर शंका का समाधान करता है, शांति से उसका पूरा जवाब देता है, एक्सप्लेनेशन देता है, लेकिन Nisha मानने के लिए तैयार नहीं है। देखिए, Nilay एक कंपनी में सेल्स मैनेजर है उसका ऑफिस का काम रहता है, टूरिंग रहता है, फील्ड में जाता है, अपना सारा मंथली प्रोग्राम वो निशा को बता देता है। फिर भी निशा को हमेशा कुछ न कुछ शंकाएं रहती है। देखिए, निशा और Nilay दोनों बचपन के दोस्त हैं। ये दोस्ती कॉलेज में प्यार में पलट गई। ये इलू इलू भी कुछ पाँच साल चला, उसके बाद शादी हुई, उसके सात साल हो गए, उनको एक बेटा भी है। फिर भी निशा को हमेशा लगता है कि शायद Nilay किसी और के तो नहीं हो जाएंगे। अब Nilay उसे समझा समझा के त्रस्त हो गया है। अगर उसका बस चले तो वो सीना चीर के दिखाना चाहता है कि उसके दिल में निशा निशा और अलावा कोई नहीं है। वो अग्नि परीक्षाएं देने के लिए भी तैयार है, लेकिन कितनी अग्नि परीक्षा वो देगा। देखिए, निशा और Nilay को मैंने बताया कि निशा कोई क्रेजी नहीं है, लेकिन निशा की जो सारी हरकतें हैं उसको relationship obsessive compulsive disorder यानी relationship ocd कहते हैं। ये जो समस्याएं हैं वो दिमाग में न्यूरोट्रांसमीटर्स नाम के कुछ केमिकल्स की कमी की वजह से होती है और इसको दवाइयों से, आरटीएमएस से और बिहेवियर थेरेपी से अच्छा किया जा सकता है। देखिए, जब पार्टनर्स इनफिडेलिटी यानी जीवन साथी में अगर आपको शंका है तो relationship ocd हो सकता है, आपको आपको paranoia हो सकता है, paranoid personality disorder हो सकता है, डिल्यूजन्स ऑफ partner jealousy भी हो सकती है, depression भी हो सकता है। लेकिन इन लोगों की समस्या ROCD थी, मैंने बताया कि ये सही हो जाएगा, अदरवाइज आप संबंधों की सनक में इस तरह से पीड़ित मत रहिए। Both of you are made for each other. Both of you are faithful to each other. Three cheers for Nisha and Nilay. Thank you.